बातें करते हम खेतों की और उसके रखवाली की।
बाग बगीचा फल फूल और फसलों की हरियाली की।
हम बीजों की बातें करते उत्तम जल संसाधन की।
हम तकनीकी बातें करते फसलों के उत्पादन की।
हर किसान का सपना सच हो जीवन सुखद बनाने को। गांव-गांव
गांव-गांव के हर आंगन का
प्यारा सा ये दर्शन, KRISHI DARSHAN, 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 KRISHI DARSHAN.
कभी खुशी कभी गम, कभी फूल तो कभी फल, हर मौसम में अलग अलग सब्जियां उगाएंगे, मंडी में सब्जियों के उचित मूल्य पाएंगे। यूं ही कृषि दर्शन कार्यक्रम हम लेकर आएंगे, आपको कुशल किसान बनाएंगे। कृषि दर्शन कार्यक्रम में आप सभी किसान भाई बहनों का स्वागत है। मैं हूं नमिता। कार्यक्रम की शुरुआत हो चुकी है, तो आइए देखते हैं कृषि समाचार।
नमस्कार, कृषि समाचार में आपका स्वागत है। मैं हूं दिव्यांशु। आइए देखते हैं आज कृषि समाचार में क्या है खास। लातेहार के मछली पालकों के लिए निजी जमीन पर नया रियरिंग तालाब निर्माण योजना। बागवानी खेती के लिए गुमला के किसान ले सकते हैं राष्ट्रीय बागवानी मिशन से लाभ। और मसूर के बेहतर उत्पादन के लिए लगाएं उन्नत प्रभेद पी एल फोर जीरो सिक्स। अब समाचार विस्तार से। लातेहार जिला में मछली पालन के लिए निजी जमीन पर नई रियरिंग तालाब निर्माण योजना चलाई जा रही है। इसकी कुल योजना लागत पांच लाख रुपए है। इसमें एस टी एस सी लाभुक को अस्सी प्रतिशत अनुदान और सामान्य कोटि के लाभुक को सत्तर प्रतिशत अनुदान दिया जाएगा। तालाब का निर्माण एक एकड़ जल क्षेत्र में करना होगा। इसके लिए लाभुक के पास डेढ़ से दो एकड़ जमीन होना अनिवार्य है। इस योजना से लाभ लेने के लिए जिला मत्स्य पदाधिकारी कार्यालय लातेहार से संपर्क कर सकते हैं। गुमला जिला में बागवानी खेती को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय बागवानी मिशन योजना का क्रियान्वयन किया जाना है। इस योजना के तहत विभिन्न फल, फूल, सब्जी और मसाला फसलों की खेती के लिए अनुदान उपलब्ध कराया जाएगा। साथ ही vermi compost unit, plastic mulching, संरक्षित संरचना और प्याज स्टोरेज की स्थापना के लिए भी अनुदान दिया जाएगा। इसके अलावा प्रशिक्षण भी दिया जाएगा। इस योजना से लाभ लेने के लिए जिला उद्यान पदाधिकारी कार्यालय गुमला से संपर्क कर सकते हैं। मुर्गी पालक भाइयों, पिछले कुछ समय तक रुक रुक कर बारिश होती रही है। इस वजह से नमी और गर्मी दोनों देखने को मिली। ऐसे मौसम में यदि मुर्गियों का दाना बोरे में रखते हैं तो फफूंद लगने का खतरा बढ़ जाता है। इससे बचने के लिए दाना को ढके हुए ड्रम में रखें। वातावरण में नमी रहने से मुर्गियों के दाने में फफूंद लग जाता है। फफूंद लगा दाना खाने से मुर्गियों में मृत्यु दर बढ़ जाती है। दानों में फफूंद ना लगे इसके लिए दानों को नमीयुक्त हवा के संपर्क में ना रहने दें। इसके लिए बोरे में दाना रखना सुरक्षित नहीं है। दाना रखने के लिए ऐसे ड्रम का उपयोग करें जिसके ऊपर ढक्कन लगा हो और वो अच्छी तरह से बंद हो जाता हो।
कि अगर आप दाने का प्रबंधन कर रहे हैं तो दाने को आप बोरा की बजाय आप इस समय बरसात के समय में ख़ास तौर से आप ड्राम में रखें ताकि किसी भी प्रकार का उनमें फफूंद नहीं लगे। अगर फफूंद लगा हुआ दाना आप मुर्गियों को खिलाएँगे तो निश्चित रूप में आपके फार्म पे मृत्यु दर बढ़ जाएगी।
राज्य के जो किसान रबी दलहनी फसल मसूर की खेती करना चाहते हैं, वे 15 अक्टूबर से 15 नवंबर तक बुआई कर सकते हैं। झारखंड में मसूर से अच्छी उत्पज लेने के लिए उन्नत प्रभेद पीएल 406, पीएल छह सौ उनचालीस या के एल एस दो सौ अठारह लगाएँ। मसूर की बुआई में 30 किलोग्राम बीज प्रति हेक्टेयर की दर से लगाएँ। उन्नत प्रभेद पीएल 406 की बुआई में कतारों के बीच 25 सेंटीमीटर और पौधों के बीच 8 सेंटीमीटर की दूरी रखें, जबकि पीएल छह सौ उनचालीस और के एल एस दो सौ अठारह की बुआई में कतारों के बीच 25 सेंटीमीटर और पौधों के बीच 10 सेंटीमीटर की दूरी रखें। मसूर के ये तीनों प्रभेद 125 से 130 दिन में तैयार हो जाते हैं और इनकी उत्पादन क्षमता 15 से 20 क्विंटल प्रति हेक्टेयर है। अभी कई रबी फसलों की खेती का काम चल रहा है। इस मौसम में विभिन्न फसलों की बुआई और खेत में खाद डालने के लिए कृषि उपकरण फर्टिलाइजर कम सीड ब्रॉडकास्टर का उपयोग कर सकते हैं। इसकी कार्यक्षमता 2 एकड़ प्रतिदिन है। आज हम जानेंगे टमाटर फसल में रासायनिक दवा के बिना फल छेदक कीटों की रोकथाम कैसे करें। टमाटर के पौधों में जब फूल निकल आए तो प्रति हेक्टेयर की दर से 1 लाख टाइकोग्रामा किलोनिस या टाइकोग्रामा ब्राजीलियंसिस खेत में डालें। एक एक सप्ताह के अंतराल पर 4 से 5 बार ये उपचार करें। टमाटर फसल में फल छेदक कीटों का प्रकोप नहीं होगा। और अब एक नजर राज्य के 5 प्रमुख शहरों के मौसम के मिजाज पर। आज राज्य के 5 प्रमुख नगरों के अधिकतम और न्यूनतम तापमान कुछ इस प्रकार दर्ज किए गए। रांची का अधिकतम तापमान 28 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 20 डिग्री सेल्सियस। जमशेदपुर का अधिकतम तापमान 29 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 23 डिग्री सेल्सियस। मेदिनीनगर का अधिकतम तापमान 33 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 23 डिग्री सेल्सियस। देवघर का अधिकतम तापमान 32 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 22 डिग्री सेल्सियस। धनबाद का अधिकतम तापमान 29 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 21 डिग्री सेल्सियस रहा। कृषि समाचार में आज इतना ही। अगले दिन अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ ताजा तरीन खबरों के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार, जोहार।
आज हम आपको बताने जा रहे हैं नीम,गोमूत्र और मिर्च-लहसुन से कीटनाशक बनाने की विधि। जी हाँ, घरेलू उपाय अपनाइए, अपने आप को खुशहाल बनाइए। तो बिना देर किए आइए देखते हैं।
किसान भाइयों, जब आपकी फसलों पर कीट का प्रकोप हो जाता है तो काफ़ी परेशानी होती है।
कीटनाशक कौन सा डालें, कितनी मात्रा में डालें, और कभी-कभी इसकी कीमत या कहें कि लागत इतनी बढ़ जाती है कि किसान भाइयों को नुकसान भी होता है। तो आज हम जानेंगे कि हमारे आसपास जो उपलब्ध संसाधन है उसकी बदौलत किस तरह से हम कीटनाशक बना सकते हैं और उसको प्रयोग किस करने की जो विधि है वह क्या होगी। और इस महत्वपूर्ण विषय पर जानकारी देने के लिए हमारे साथ उपस्थित हैं विशेषज्ञ के रूप में डॉक्टर राजेश कुमार जी। तो अगर हम बात करें झारखंड के परिप्रेक्ष्य में तो यहाँ पे कौन-कौन सी ऐसी वनस्पति है जिसके माध्यम से किसान भाई कीटनाशक बनाकर उसका उपयोग कर सकते हैं?
किसान भाई देखिए, खेती बाड़ी तो जो है उनका रोज़मर्रा का जो है कार्य है और उसी से उसकी जीविका उपार्जन का भी कार्य होता है। और ऐसे में सबसे ज़्यादा फसलों को अगर नुकसान पहुंचाती है तो कीट है। कीट के वजह से उनका लगभग अगर फसल देखें तो वो आपका जो है करीब 25 से लेकर के लगभग जो है कभी-कभी हम लोग देखते हैं कि 60-70 परसेंट तक जो है उसका नुकसान हो जाता है। तो वैसी परिस्थिति में अगर किसान भाई चाहें कि अगर हमको लोकल उपलब्ध जो संसाधन है उससे किस कीटनाशक बनाना है, तो वैसी परिस्थिति में हम लोग देखते हैं कि हमारे पास नीम है, सिंदवार है, करंज है, ये सब जो है बहुत आसानी से उपलब्ध सभी किसान भाई के पास जो है गांव देहात जंगल में जो है आसानी से उपलब्ध भी रहते हैं। इसके साथ साथ जो है हम लोग देखते हैं कि अन्य सामग्री जैसे मान लीजिए कि अगर लहसुन की बात करें, मिर्चा की बात करें, तो ये भी लोग जो है खेती बाड़ी में इसका प्रयोग होता है। या अगर मान लीजिए जो हम लोग का बैगन टमाटर का अवशेष जो बच जाता है या खैनी के डंठल जो है उसका अवशेष बच जाता है, वो सारी सामग्री जो है वो कीटनाशक के रूप में हम उसका जो है व्यवहार कर सकते हैं।
जी।
और इससे क्या होगा कि जो है उनको कोई अतिरिक्त जो है खर्च नहीं पड़ेगा और वो उस लोकल रिसोर्स को इस्तेमाल करके वो कीटों से अपनी फसल को सुरक्षा दे सकते हैं।
जी। लेकिन अगर बात करें क्रमशः, जैसे आपने नीम और करंज की चर्चा करी, तो नीम और करंज झारखंड में बहुतायात में है या कहें कि ग्रामीणों के आंगन में एक पेड़ तो ज़रूर दिखता है, तो उससे कैसे किसान भाई निर्माण करें कीटनाशक का, क्या उसकी प्रक्रिया है?
हम्म हम्म। हम्म बिल्कुल। देखिए, ये बहुत ही जो है आसान प्रक्रिया है। इसका दो प्रकार से जो है हम लोग कीटनाशक इसमें बनाते हैं। ये सिंपली जो है मान लीजिए अगर किसान के पास अगर नीम के बीज हैं तो नीम या करंज के बीज है, दोनों में से कोई भी बीज जो है बहुत आसानी से उपलब्ध होता है।
जी।
अगर ये बीज है तो एक लीटर पानी अगर उनके पास है तो लगभग जो है 40 ग्राम जो है सीड, अगर जो है नीम सीड कर्नल एक्सट्रैक्ट की बात करें तो ये बाज़ार में आसानी से उपलब्ध है, लेकिन उसको जो है बाज़ार से भी हम लोग खरीद सकते हैं या घर में भी निर्मित कर सकते हैं। जैसा आपने बताया कि जो है पूर्ण रूप से पका हुआ या सूखा हुआ है तो उसको लंबे समय तक हम स्टोर भी कर सकते हैं, अपने घर में सुरक्षित रख सकते हैं। और उसके बाद जो है अगर ऊपरी छिलका को हम लोग हटा देते हैं तो वो रात भर में फूल जाता है, बढ़िया से जो है भीज जाता है। और उसको फिर हम लोग जो है उसको पीस लेते हैं ताकि जो है उसका पूरा का पूरा जो एक्सट्रैक्ट है, जो एजाडिरेक्टिन उसमें पाया जाता है, एंटी जो है वो इंसेक्ट जो क्वालिटी है वो उसके में जो है एक्सट्रैक्ट हो जाता है, निकल जाता है।
हम्म।
तो उसको बाद जो है हम उसमें क्या करते हैं कि 40 ग्राम जो आपका बीज है उसमें एक लीटर पानी में उसको जो है हम लोग उसको घोल को उसको मिला देते हैं और मिला करके उसके बाद जो है आप चाहें तो लगभग जो है उसको इमीडिएट आप जो है कोई भी फसल में अगर छिड़काव करते हैं तो ये आपका एटलीस्ट हम समझते हैं कि रस चूसने वाले जितने भी आपके प्रकार के कीट हैं उसका बहुत आसानी से हम लोग इसका नियंत्रण कर सकते
आपने चर्चा के प्रारंभ में लहसुन और मिर्च की भी बात करी है और ये प्रत्येक घर के किचन में उपलब्ध है, इससे कैसे किसान भाई कीटनाशक बनाए सर?
हैं। हम्म हम्म। देखिए ये जो है क्या होता है कि उसमें बहुत तरह के कीट जो है जब खेती करते हैं तो उसमें आक्रमण होता है, काटने वाले, चबाने वाले, कुतरने वाले, इस तरह के तरह तरह के कीटों का आक्रमण होता है। लेकिन रस चूसने वाले जो कीट है उसके लिए तो हम लोग जो है नीम से बेस से उसका इस्तेमाल कर लेते हैं। लेकिन जो काट रहे हैं, फली को जो है नुकसान पहुंचा रहे हैं या छेद कर रहे हैं, वैसे कीटनाशक को बनाने के लिए आपको जो है उसमें लहसुन और मिर्च का जो है हम लोग व्यवहार करते हैं।
जी।
तो इसको दो मतलब विधि है इसको बनाने के लिए। एक तो विधि है कि सिंपल जो है, मान लीजिए कि अगर हम लोग लहसुन को अगर देखते हैं तो आपका जो है 200 ग्राम 250 ग्राम जो है लहसुन लेते हैं और लगभग जो है मिर्च लेते हैं दो किलोग्राम। ये दोनों को जो है उबाल देते हैं। उबालने के बाद इसको जो है छान लेते हैं और छानने के बाद जो है हम इसको डायरेक्ट अगर है तो वैसा जो है लगभग 50 एम एल पर लीटर पानी में जो एक्सट्रैक्ट है, अगर दो लीटर पानी लिए या तीन लीटर पानी लिए, जब वो आधा बच जाता है तो उसमें जो है 50 एम एल पर लीटर पानी में घोल बना करके इसका छिड़काव करते हैं। तो एक तो ये मेथड है, लेकिन इसको डायरेक्ट नहीं करना है। कोई भी ट्राइटोन, सेंडोविट, धानुविट ये गोंद मिलता है बाज़ार में या रीठा मिलता है, तो रीठा के साथ आप इसमें मिला करके अगर जो व्यवहार करेंगे तो इसकी इसकी इफिकेसी बढ़ जाएगी।
जी। यानी कि जो पत्ती है या जो फसल है उस पर यह कीटनाशक चिपकना चाहिए।
हाँ, चिपकना चाहिए। वो अगर चिपकेगा तो क्या होगा कि इसका प्रभाव लंबे अवधि तक बना रहेगा और कीट जो है जब भी खाएंगे तो उनको जो है थोड़ा सा जो है दिक्कत होता है महसूस, और उसके बाद जो है वो मतलब उनका जो है देहांत हो जाता है।
जी। जी।
तो
अच्छा सर, अब चलते चलते एक चीज़ और बता दें, रासायनिक कीटनाशक और इस तरह के जो जैविक कीटनाशक हैं, दोनों में मानवीय पक्ष क्या है, किसान को किस तरह से फ़ायदा हो सकता है लागत के तौर पे, मानव स्वास्थ्य के तौर पे?
देखिए, मैं अगर इस दृष्टिकोण से अगर इस बात को समझता हूँ तो जो लोकल रिसोर्स है, अगर इसका अगर हम लोग बेहतर इस्तेमाल करें तो हमारे पर्यावरण, प्रकृति और हमारे स्वास्थ्य सभी जो है इससे जो है सुरक्षित है, बचे रहेंगे। और ये काफ़ी जो है आने वाला समय में जो इकोसिस्टम है वो भी मेंटेन रहेगा।
हम्म।
हमारे शत्रु जो कीट है उसका जो है नियंत्रण होगा और मित्र कीट भी संरक्षित रहेंगे, जिससे बैलेंस बना हुआ रहेगा। तो ये प्रकृति के लिए बहुत अच्छा है कि हम लोग जो है आने वाला समय में जो है जैविक कीटनाशकों का व्यवहार करके अपनी फसल को बचा करके ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कर सकते हैं।
तो किसान भाइयों, देखा आपने कि किस तरह से हमारे विशेषज्ञ ने बताया कि जो आपके घर आंगन में उपलब्ध है, चाहे वो नीम हो, करंज हो, मिर्च हो, लहसुन हो या इस तरह के जो खाद्य पदार्थ हैं, उनके माध्यम से भी आप कीटनाशक का निर्माण कर सकते हैं और प्रयोग कर सकते हैं। इसकी बदौलत ना सिर्फ आपका लागत कम होगा बल्कि आपके मानव स्वास्थ्य पर भी इसका अनुकूल असर रहेगा। सर, आप हमारे कार्यक्रम में आए, हमारे किसान भाइयों से जुड़े और इस विषय पे इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी, इसका लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ये जो है।
अब हम बातें करने जा रहे हैं सूकरों की नस्ल एवं उनके आहार प्रणाली के बारे में। जो भी किसान भाई बहन सूकर पालन कर रहे हैं उनके लिए आज का ये अंक है खास। खासकर आपको ये भी ध्यान देना है कि सूकरों का आहार हमें कैसे देना है, कितनी मात्रा में क्या-क्या खिलाना है। तो बिना देर के इसके बारे में भी जानते हैं।
आज हमारे साथ है विशेषज्ञ डॉक्टर भरत महतो और हम इनसे बात करने वाले हैं सूकरों की किस्म तथा आहार प्रणाली के बारे में।
जी हाँ किसान भाइयों, जैसा कि हम लोग जानते हैं अभी झारखंड में जो सूकर पालन का व्यवसाय है ये एक बहुत तेज़ी से एक उद्योग का दर्जा लेते जा रहा है। और ग्रामीण क्षेत्रों में कहें तो हमारे जितने जो किसान भाई हैं जिनके पास में खेती योग्य भूमि अधिक नहीं है या आय के स्रोत दूसरे जो नहीं है उतना जिससे कि अपनी वो जीविका सुचारू रूप से चला पाएँ, उन सबों के लिए एक ये अतिरिक्त आय का बहुत ही अच्छा साधन बना हुआ है। तो किसान भाइयों, इस व्यवसाय को करने के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है वो है नस्लों का चुनाव हम कैसे कर सकते हैं। इस पर अगर हम ध्यान न दें तो हमारा व्यवसाय सुचारू रूप से या लाभकारी रूप से नहीं चल सकता है। तो जैसे कि हम लोग जानते हैं कि सभी पशुओं के अलग-अलग किस्में या नस्लें आते हैं, तो सूकरों में भी कई प्रकार की नस्लें हैं जो कि हमारे यहाँ पे भारत देश में अलग-अलग राज्यों में पाले जाते हैं। उसमें से जो मुख्य नस्लें हैं, कुछ हम उसको दो वर्गों में बांट सकते हैं, कुछ ऐसे देसी किस्में हैं और कुछ जो हैं विदेशी किस्में हैं। जो उसके अलावा कुछ ऐसे नस्लें हैं जो कि क्रॉस ब्रीड के नाम पे जाना जाता है, यानी संकर नस्ल की किस्में भी काफ़ी प्रचलित हैं। जैसे हमारे जो देसी किस्में हैं उनके अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग तरह के, उनको अधिकतर जगह पे हम लोग देसी नस्लों के नाम पे ही जानते हैं, जो छोटे आकार की होती हैं, अधिकतर काले रंग की होती हैं, उनकी उत्पादन क्षमता भी काफ़ी कम होती है। इसके अलावे जो देश में, हमारे देश में जो प्रचलित विदेशी नस्लें हैं, जैसे आप लार्ज वाइट यॉर्कशायर कहें या मिडिल वाइट यॉर्कशायर कहें या हैम्पशायर, टेमवर्थ, ड्यूरोक या लैंड्रेस, इस तरह के जो विदेशी प्रजातियां हैं इनकी भी काफ़ी अच्छी माने ये पैदावार यहाँ पे होती है, अच्छा पालने में इनको अच्छा लाभ किसानों को मिल रहा है। इसके अलावे अगर नस्ल की हम लोग बात करें तो यहाँ की जो सबसे उपयुक्त नस्ल के रूप में हमारे बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के जो पशु चिकित्सा संकाय है वहाँ के द्वारा विकसित एक प्रजाति है झारसुक, जो पहले टीएनडी के नाम पे जाना जाता था। ये टेमवर्थ और देसी का क्रॉस है किसान भाई। ये हमारे देसी के क्रॉस होने के कारण ये यहाँ के जो वातावरण है, यहाँ के जो खान पान की विधि है, यहाँ के लोगों के द्वारा जो पसंद किए जाने वाले जो भी विशेषताएं होते हैं, ये पूरी तरह से उन अर्हताओं को पूरा करता है। आजकल ये सुअर नाम यानी झारसुक के नाम से जाना जाता है। इसके अलावे बंगाल ये वेटरनरी कॉलेज के द्वारा विकसित की हुई एक नस्ल और है जो घुंघरू है, ये भी काफ़ी अच्छी यहाँ माने हमारे झारखंड के वातावरण में रच बस जाता है और यहाँ के बाज़ार की मांग के अनुसार ये किस्में भी काफ़ी यानी उपयुक्त होता है। तो कहने का अगर आप संकर नस्ल पालना चाहते हैं तो उसमें झारसुक और घुंघरू पे अपना ध्यान केंद्रित करें। और अगर आप विदेशी नस्लों के सूकर की ओर जाना चाहते हैं तो टेमवर्थ, रसियन चरमुखा और लार्ज वाइट यॉर्कशायर पे अपना ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। इन सबों की यहाँ के अनुसार, यहाँ के वातावरण के अनुसार काफ़ी अच्छी, अरे ये पालने में काफ़ी अच्छा होता है और इन सबों को आप एक लाभकारी रूप में, एक व्यवसाय के रूप में सूकर पालन में लगा सकते हैं।
देख सकते हैं। जैसे देसी और विदेशी जो नस्ल हैं, इनमें सबसे बात है मुख्य रख रखाव का, तो हमारे किसान भाई उसका रख रखाव किस प्रकार करें?
जी जी। किसान भाई एक्चुअली इसमें अगर वास्तविक रूप से कहें तो हमारे रख रखाव के अलावे इस व्यवसाय को खास बनाने के लिए सबसे ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है, या इस व्यवसाय को अगर लाभकारी बनाना है तो सबसे अधिक ध्यान देने की ज़रूरत पड़ती है उसकी आहार प्रणाली पे, क्योंकि सुअरों में आहार को जो पोषण है उसको मांस में परिवर्तित करने की जो क्षमता होती है ये अन्य मांस उत्पादन के लिए रखे जाने वाले पशुओं की अपेक्षा बहुत अधिक होती है। या कहें तो ब्रॉयलर मुर्गियों के बाद अगर दूसरा जो अपने आहार को मांस में परिवर्तित करने की जो क्षमता होती है वो सूकरों में ही पाई जाती है। तो किसान भाई इनको अधिक से अधिक इसके नस्ल क्षमता के अनुसार में अगर हमें उत्पादन लेना है तो निश्चित तौर पे इसके आहार प्रणाली पे हमें विशेष ध्यान देने की ज़रूरत पड़ती है। तो इसमें जो नस्ल, जैसे हम झारसुक नस्ल की बात करें तो ये क्या होता है कि पाँच छः महीने में ही ये पचास से साठ के जी तक की वजन की प्राप्ति कर लेते हैं। तो किसान भाइयों जो हमारे देसी नस्लों की अपेक्षा लगभग दो गुना से तीन गुना होती है। तो इस क्षमता को प्राप्त करने के लिए इसकी जो आहार व्यवस्था है इसको हमें जन्म के बाद से ही इसको शुरू करनी पड़ती है। जैसे ही सुकरें जन्म लेते हैं, यानी जो दूध पीने वाले जो सुकरें होती हैं उन सबों पे हम थोड़ी वहाँ पर भी उनकी बढ़ोतरी दर है उसको अधिक बनाने के लिए, क्योंकि इसमें सुकर छौनों की संख्या अधिक होती है। जैसे हमारे झारसुक नस्ल की अगर हम बात करें तो एक मादा सुकरी कम से कम 10 से 12 बच्चे को जन्म देती हैं। तो इन बच्चों के लिए दूध पर ही पलना काफ़ी कम हो जाता है, इनका पोषण थोड़ी कम होने लगती है। इसी कारण हम इसको अतिरिक्त आहार दें तो इनका जो बढ़ोतरी दर है इसमें हम अधिक वृद्धि पा सकते हैं। तो इसमें जैसे जो शुरुआती आहार दिया जाता है ये क्रीप राशन होता है। इसके अलावा जो बड़े, इससे बड़े वाले जो 25 केजी से ऊपर वाले को हम जो आहार देते हैं या साढ़े बारह के जी तेरह के जी से ऊपर वाले को जो हम आहार देते हैं वहाँ पर उसको ग्रोअर राशन कहा जाता है। और फिर जब ये 45 के जी एंड एबव हो जाता है तो उससे ऊपर जो राशन देते हैं उनको हम लोग फिनिशर राशन के रूप में कैटेगराइज करते हैं ना, वर्गीकृत करते हैं। तो शुरुआती जो क्रीप राशन है ये दूध पीने वाले जो छौने हैं, सूकर छौने हैं, उनको भी हम दे सकते हैं। यहाँ पर जो मात्रा है ये आप उसके शरीर वजन का करीब छः से आठ प्रतिशत मात्रा आप रख सकते हैं। ऐसे तो सबसे अच्छा खिलाने का तरीका होता है कि आप जितने दे रहे हैं, अगर सूकर के छौने उसमें खा के दिन भर में देखा जा रहा है कि छोड़ दे रहे हैं तो आप कुछ मात्रा घटा दीजिए, और जब अगर पूरा ख़त्म हो जा रहा है तो वहाँ पे कुछ मात्रा और बढ़ा दीजिए। ये किसानों के अपने विवेक पर निर्भर करता है। तो ये तरीका सबसे अच्छा होता है। इसमें अधिकता माने जो पतला पैखाना वगैरह दाना के चलते होता है, ये होने की संभावना काफ़ी कम होती है। इसके अलावा किसान भाई, जो अब आपके जो पिगलेट्स हैं, जो छौने हैं, ये जब ग्रोअर स्टेज में पहुंच जाते हैं, यानी साढ़े बारह के जी तेरह के जी से जब ऊपर होने लगते हैं, तो वहाँ पर आप उसके संतुलित आहार दाना मिश्रण की हम बात कर रहे हैं, जो संतुलित दाना मिश्रण है इसकी मात्रा को आप शरीर वजन का छः प्रतिशत के आसपास रख सकते हैं। यानी वहाँ पे अगर जाएँ तो एक से एक के जी सवा के जी के आसपास आता है। फिर 25 से 45 केजी के आसपास अगर कैटेगराइज करें आप वहाँ पे, तो उस स्टेज में करीब ये, ये आता है कि चार प्रतिशत जो शरीर वजन का है उसको आप चार प्रतिशत रख सकते हैं, और यहाँ पर एक से डेढ़ के जी तक की मात्रा लगभग आती है। जब इससे ऊपर की वजन के आपके सूकर हो जाते हैं, जैसे 45 केजी से ऊपर हो जाते हैं, तो वहाँ पर आपको फिनिशर राशन देने की आवश्यकता पड़ेगी। उस राशन में आप जो शरीर वजन के अनुसार में दो के जी ढाई के जी तक देखा जाता है, वहाँ तक दें तो काफ़ी अच्छा होता है। जब फिनिशर राशन में जाते हैं तो फिनिशर राशन में आपको एनर्जी की आवश्यकता ज़्यादा पड़ती है, यानी कार्बोहाइड्रेट की आवश्यकता अधिक पड़ेगी, तो आप मकई को साठ प्रतिशत और जो बादाम खल्ली जब बात कर रहे थे उसको आप दस तक रखें, व्हीट ब्रान जिसका हम बात कर रहे थे इसको आप पच्चीस प्रतिशत तक ले जाएं, और मछली चूर्ण है उसको तीन प्रतिशत तक में ही सीमित रखें, और मिनरल मिक्सचर 2.5 परसेंट तक बढ़ाएं। इसके साथ इस तरह के दाना मिश्रण को अगर आप संतुलित मात्रा में मिलाते हैं, एक अच्छे अनुपात में मिलाते हैं, तो आपके घरों में ही एक अच्छा संतुलित आहार तैयार हो जाता है, और इसको खिला के आप अपने सूकरों को उसके नस्ल के अनुसार एक अच्छी वृद्धि पा सकते हैं और एक समुचित जो लाभ है बाजार में उसको आप प्राप्त कर सकते हैं।
और अधिक मुनाफा भी प्राप्त कर सकते हैं, वो भी प्राप्त कर सकते हैं। तो देखा ना किसान भाइयों, हमारे विशेषज्ञ ने आपको कितनी अच्छी और महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी। हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब आपका भी शुक्रिया।
नहीं।
देखा ना किसान भाई बहनों, जैसे जैसे मौसम बदलते हैं वैसे वैसे पशु और मनुष्यों में भी कुछ बदलाव आते हैं और इन बदलाव के साथ साथ हमें रहना है खुशहाल। क्यों ना हम अपनाएं ये छोटे छोटे उपाय। आज के अंक में इतना ही। जाने से पहले आपको बता दूं कि आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं फेसबुक और ट्विटर पर, साथ ही साथ कृषि दर्शन के हर अंक को देख सकते हैं यूट्यूब पे। अब आप फटाफट लिखिए हमारा पता, ताकि कृषि से जुड़ी कोई भी समस्या हो, समाधान हो या कोई भी सुझाव देना हो तो आप हमें हमारे पते पर अवश्य लिखें। हमारा पता है कार्यक्रम कृषि दर्शन, कृषि प्रकोष्ठ द्वारा केंद्र निर्देशक, दूरदर्शन केंद्र, रातू रोड, रांची, पिन संख्या आठ तीन चार शून्य शून्य एक। अब आप मुझे और हमारी कृषि दर्शन टीम को विदा दीजिए। नमस्कार, जोहार।